हेलो नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं Vijay Bansal, math lecturer, Jakhal block, district Fatehabad से, हरियाणा एजुकेशन डिपार्टमेंट। आज हम अपनी मैथ की क्लास के अंदर कुछ सीखेंगे। हाँ जी प्यारे बच्चों, हम जो आज शुरू करेंगे हमारी क्लास नाइन्थ का हमारा जो चैप्टर ट्वेल्थ है हीरोन्स फार्मूला, उसकी एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट टू देखेंगे। इसके अंदर ऑलरेडी हम एग्जाम्पल नंबर फोर हमारे पिछले लेक्चर्स में हम कर चुके हैं। आज हम एग्जाम्पल नंबर फाइव से करेंगे। इसमें हम जो कर रहे हैं application of the Heron's formula, ठीक है, in finding area of the quadrilaterals, ठीक है। मीन्स क्वाड्रिलेटरल्स के अंदर आपके पास एरिया का फाइंड आउट करने के बारे में बात करेंगे। जैसे एग्जाम्पल नंबर फाइव में देखें, हमें क्या रहा है, कहना students of a school staged a rally for cleanliness campaign, ठीक है। क्लीननेस कैंपेन के लिए एक स्कूल ने एक रैली ऑर्गेनाइज कर रहा है। They walked through the lanes in two groups, वो दो ग्रुप्स में वॉक करते हैं। One group walk through the lanes A B, एक ग्रुप आपके पास ए बी की तरफ लेन करता है, ए बी की तरफ के लिए मान लीजिए, ठीक है, B C and C A, ठीक है, और वो बी सी की तरफ जाता है, ठीक है, और फिर आपके पास वापस वो सी ए की तरफ आ जाता है, ठीक है। इस टाइप के अंदर कहा है इन्होंने। एंड इसमें कोई एंगल, ये मैंने सी लाइन स्ट्रेट दिखाई दे रही है, लेकिन ये एंगल कोई 90 होना कंपलसरी नहीं है यहाँ पर। आगे कंडीशन में देखेंगे जैसा कहा गया होगा। And while the other group आपके पास A C, C D and D A की तरफ करता है, मीन दूसरा ग्रुप ए सी की तरफ जाता है और फिर उसके बाद सी डी के लिए जाता है, फिर उसके बाद डी ए के लिए, ठीक है, इस प्रकार से वॉक करता है। They then they cleared the area enclose within their lanes. If A B is equal to nine metre, ये नाइन मीटर है हमारे पास, and B C is forty metre आपके पास, and C D is fifteen metre, and आपके पास and D A is twenty eight metre आपके पास, ठीक है, and angle B is ninety degree, angle B आपको 90 डिग्री का गिवन है, ठीक है। Which group clean more area and by how much, किस ग्रुप ने कहना एरिया ज़्यादा कवर किया, क्लीन किया और कितना। Find the total cleaned area by the students, ठीक है। और आ कहता आपको इस चीज़ के बारे में पता करना कि कितना टोटल एरिया हुआ इन लेंस को अगर हम छोड़ दें, ठीक है, मीन्स लेंस की तरफ अगर हम ध्यान ना दें तो इस तरीके से उन्होंने कितना किया। ये एक प्रकार से एसी लाइन उस जो टोटल है कवर है, ठीक है, यहाँ उसको दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड करने के अंदर हेल्प करती है। अब हमारे पास हमें कोई भी फॉर्मूला हमें अप्लाई करना हो तो सबसे पहले हमें एसी चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ट्रायंगल एबीसी में, इन ट्रायंगल एबीसी आपके पास एसी की पावर टू क्या बनेगा, एबी की पावर टू प्लस बीसी की पावर टू। ए बी आपके पास नाइन हो जाएगा, बीसी आपके पास फोर्टी हो जाएगा, Eighty one plus sixteen hundred it mean sixteen hundred eighty one so A C क्या हो जाएगा आपके पास? सिक्सटीन हंड्रेड एटी वन का स्क्वेयर रूट वो वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास? फोर्टी वन मीन्स ये वैल्यू आ गई आपके पास फोर्टी वन ठीक है? अब हमें इन दोनों के एरिया फाइंड आउट करने हैं। आपके पास क्योंकि यहाँ 90 डिग्री का एंगल बन रहा है तो इस ट्रायंगल का एरिया आप चाहें, क्योंकि ये कोई कंपलसरी नहीं है कि आपके पास तीनों साइड्स निकाली गई तो आपको हीरोज फार्मूले का ही यूज़ करना है आपको, ठीक है? यहाँ स्पेशल मेंशन भी नहीं किया, अगर इन्होंने मेंशन किया होता, फिर हमारे लिए कंडीशन कंपलसरी होती। हम एरिया ऑफ़ ट्रायंगल एबीसी पता करने के लिए, ठीक है, आपके पास लिख देंगे एरिया ऑफ़ ट्रायंगल एबीसी ठीक है, इसके लिए फार्मूला क्या हो जाएगा आपका half into base into height आपके पास, ठीक है, हाफ़ इंटू बेस आपके पास फोर्टी हो गया, ये नाइन हो गया, ठीक है, इनकी कैलकुलेशंस करके हम एरिया फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास टू से फोर्टी कैंसिल होकर ट्वेंटी हो गया मीन्स वन एट्टी स्क्वायर मीटर ठीक है? ये आपके पास आपका आंसर बन जाएगा। ये triangle of S A B C आ गया आपके पास। अब हम ट्रायंगल ए सी डी के लिए करेंगे। हमें ये फोर्टी वन फाइंड आउट करना कंपलसरी क्यों था? यहाँ तो एंगल नाइन्टी है, लेकिन यहाँ कोई एंगल नाइन्टी नहीं है। ना ये कोई आपकी इक्विलेटरल एंगल बनती है, ना कोई आपकी आइसोस्केल्स ट्रायंगल बनती है। तो दो साइड डिफरेंट हो, तीसरी साइड डिफरेंट आ रही है मीन्स आपकी ये हमें तीनों ही साइड डिफरेंट होने के कारण, ठीक है, एक स्केलन ट्रायंगल बन रही है आपकी। सो बेसली इसका एरिया हमें किससे फाइंड आउट करना होगा? हीरोन्स फार्मूला से, ठीक है। अब now in triangle ACD ठीक है, आपके पास ए एक साइड कितनी है? 41 मीटर एंड बी सेकंड साइड कितनी है आपके पास? 15 मीटर एंड सी आपके पास थर्ड साइड कितनी है? 28 मीटर, ठीक है। अब आपके पास हम एस फाइंड आउट करेंगे। S mean sum of the sides by two sum of the sides आपके पास, ठीक है, बाय टू हम करते हैं, इनको हम ऐड करेंगे। आपके पास इन सभी की हम कैलकुलेशंस करें, आपके पास कितना बन गया? 84 बन गया ऐड करने पर बाय टू मीन्स 42 मीटर, ठीक है, ये हो गया। सो एरिया ऑफ़ एसीडी आपके पास क्या बन जाएगा? एरिया ऑफ़ ट्रायंगल एसीडी, ठीक है, इसके फॉर्मूला आपका S S minus A S minus B S minus C आपके पास, ठीक है। अब यहाँ से आपके पास एस देखें कितना 42 है एंड 42 माइनस ए कितना 41 एंड 42 माइनस ए बी कितना 15 एंड 42 माइनस आपके पास सी कितना 28, ठीक है। इनकी कैलकुलेशंस कर दी हमने। यहाँ से आपके पास क्या बचा? 42 two into one into twenty seven into आपके पास 14, ठीक है। अब यहाँ से हम इनके फैक्टर्स बनाने आपके पास 14 टू देखिए आपके पास 14 इंटू थ्री लिख सकते हैं हम, और 27 को 3 इंटू थ्री इंटू थ्री आपके पास एन फोर्टीन हो गया। 14 के हमें यहाँ पर आपको पहले ही जैसे क्लियर किया हुआ है, प्राइम फैक्टर कोई जरूरी नहीं है। हमारा मेन टारगेट है कि आप प्राइम फैक्टर बना लेते हैं, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाता है। हमारा मेन टारगेट है कि पेयर्स बनाने इनके अंदर, ठीक है, ताकि स्क्वायर रूट कर सकें। 14 का एक पेयर बन रहा है, थ्री के टू पेयर्स बन रहे हैं, तो वो बाहर आ जाएँगे। स्क्वायर रूट में कोई सिंबल, कोई डिजिट नहीं बचा तो आपका स्क्वायर रूट खत्म हो जाएगा। इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे हम, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर्टी नाइन ज़ा वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स square metre ठीक है, आपके पास जो ये ग्रुप है, इन्होंने 180 मीटर स्क्वायर कवर किया, दूसरे ग्रुप ने 126 मीटर ग्रुप अपना कवर किया। सो फ़र्स्ट ग्रुप ठीक है, हम लिख देंगे सो फ़र्स्ट ग्रुप क्लीन्ड ठीक है 180 मीटर स्क्वायर विच इज़ ठीक है which is 180 minus one twenty six it means आपके पास 54 मीटर स्क्वायर मोर देन ठीक है more than the area of more than the area of cleaned by second group ठीक है क्लियर और टोटल एरिया ठीक है total area of A B C D आपके पास क्या हो जाएगा, हम दोनों को ऐड कर देंगे, आपके पास 306 पर स्क्वायर मीटर आपके पास आपके क्वेश्चंस का ये आंसर बन जाएगा। क्लियर इसके बाद देखते हैं हमारे पास हमारा नेक्स्ट एग्जांपल एग्जांपल नंबर सिक्स इसमें हमें क्या कह रहा है? एग्जांपल नंबर सिक्स में देखें, हमें क्या कह रहा है ये करने के लिए। हमें कह रहा है Sanya has a piece of a land which is in the shape of a rhombus ठीक है, जो एक रोम्बस की शेप में है। She wants her one daughter and one son to work on the land and produce different crops ठीक है। सान्या के पास एक लैंड का पीस है, जिस जो एक रोम्बस की शेप में है। She wants her one together and one son वो अपनी एक बेटी को देना चाहती है पार्ट्स और एक अपने बेटे को पार्ट्स देना चाहती है, ठीक है, ताकि वो काम कर सके वहाँ पर। She divide the land into two equal parts if the perimeter of the land is 400 metre ठीक है, आपके पास क्योंकि इन्होंने रोम्बस की शेप के अंदर कहा है तो रोम्बस की शेप के हम बना लेते हैं। रोम्बस में क्या होता है, चारों की चारों साइड्स आपकी इक्वल होती हैं, ठीक है। उन्होंने दो इक्वल पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर दिया तो ये दो इक्वल पार्ट्स के अंदर मान लीजिए डायगोनल है जो इसको दो इक्वल पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर रहा है आपके पास। क्लियर आगे क्या कह रहे हैं? पेरीमीटर आपको दे रहे हैं पेरीमीटर ऑफ़ द लैंड ठीक है? पेरीमीटर लिख रहे हैं 400 मीटर पेरीमीटर का फार्मूला क्या होता है? Four into side 400 metre so आपके पास ए क्या हो जाएगा? 400 hundred by four it means 100 metre ठीक है? ये आपके पास आपकी साइड आ गई। Clear and one of the diagonal is sixty one sixty metre और जो डायगोनल है आपके पास, ठीक है, मान लीजिए अगर हम इनको नाम दे देते हैं ए बी सी डी ठीक है सो डायगोनल ए सी आपके पास, जो इसको दो इक्वल पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर रहे हैं, उसकी वैल्यू कितनी दे रहे हैं हमें? 160 मीटर ठीक है। How much area each of them will get for their crops तो उनको कितना कितना एरिया मिलेगा अपनी क्रॉप्स को पैदा करने के लिए, ठीक है। तो अब यहाँ से हम क्या करेंगे, किसी भी एक पार्ट्स के हमारे पास एरिया फाइंड आउट करेंगे हम, ठीक है। आपके पास इन ट्रायंगल एबीसी के अंदर बात करते हैं हम, ठीक है। आपके पास ए बी मीन्स ए कितनी है? हंड्रेड मीटर and B C वो भी ए है आपके पास, ठीक है, आप उसको बी भी कह सकते हैं या, क्योंकि ट्रायंगल की तीन साइड हमने ए बी सी के अकॉर्डिंग बात करें अगर 100 मीटर आपके पास, और तीसरी साइड ए सी जिसे हम सी लिख लेते हैं वो कितनी है 160 मीटर, ठीक है। सो आपके पास एस क्या हो जाएगा, sum of the sides 100 plus 100 plus 160 by 2, ठीक है, by 2 means sum of the semi perimeter आपके पास पता करना है हमें, ये कितना हो गया 360 बाई 2, इट मीन्स 180 मीटर आपके पास। क्लियर, ये आ गया। अब यहाँ से हम एरिया ऑफ ट्रायंगल पता करते हैं आपके पास, एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी आपके पास, ठीक है, इसको पता करेंगे। एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी कह लीजिए या एरिया ऑफ ट्रायंगल एसीडी कह लीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम है, इक्वल लिखना चाहिए इक्वल लिख लीजिए, क्योंकि आपके पास दोनों ही तरफ 100 100 160 100 100 160 तीनों साइड सेम होगी, सो एरिया भी आपके पास क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। आपने फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, S S minus A, S minus B, S minus C. S कितना आपके पास 180, 180 माइनस 100, 180 माइनस 100 एंड 180 माइनस 160 आपके पास। क्लियर, ये आ गया आपके पास। अब इसके अंदर से आपके पास कैलकुलेशंस करेंगे हम, आपके पास क्या हो जाएगा 180, 180 माइनस 100, 80 इंटू 80 इंटू 20, तो अगर हम इसके फैक्टर बना दें ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन से वन एटी होता है, ठीक है, तो 9 आपके पास क्या हो सकता है, nine three into three nine and twenty, eighty into eighty into twenty, ठीक है। आप प्राइम फैक्टर बनाकर भी इनको सॉल्व कर सकते हैं, मल्टीप्लाई करके इनका स्क्वायर रूट निकाल के भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। या हमारा मेन टारगेट है पेयर बनाना, वो आपके पास यहाँ से 3 का 20 का और 80 का एक पेयर बन गया, तो 3 इंटू ट्वेंटी इंटू एट्टी, ठीक है, ये आपके पास बाहर आ जाएगा। और यहाँ से टोटल एरिया क्या बन गया आपके पास, ये इनकी मल्टीप्लाई करें 4800 स्क्वायर मीटर, ठीक है। ये हमारे पास एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी हो गया। सो हमें तो एरिया ऑफ ईच पार्ट्स बताना था कि कितना होगा आपके पास, ठीक है। सो इसलिए ईच ऑफ देम, ठीक है, each of them will get an area, will get an area, ठीक है, मींस डॉटर और सन दोनों को कितना एरिया मिला ऑफ 4800 स्क्वायर मीटर, ठीक है। ये हमारे पास हमारे क्वेश्चंस का आंसर बन जाएगा। क्लियर। इसके बाद देखते हैं हमारे पास हमारी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस, <clears throat> उनके अंदर भी इसी प्रकार से क्वाड्रिलेटरल पर बेस्ड आपको क्वेश्चन दिए गए हैं, उनमें हमें क्या कह रहा है वो देखते हैं। एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन देखें आप, इसके अंदर क्या कह रहा है ये, <clears throat> हमें कह रहा है एक पार्क है in the shape of quadrilateral ABCD, ठीक है, एक पार्क है एबीसीडी की शेप के अंदर, ठीक है। इसके अंदर मैं ऐसे ही बना लेता हूँ जनरल, किसी को कोई एंगल फिक्स नहीं किए। एंगल सी इज 90, ठीक है, ये एंगल 90 डिग्री के आपके पास। एंड ए बी नाइन है आपके पास बी सी ट्वेल्व है, ठीक है एंड सी डी आपके पास फाइव है एंड डी ए आपके पास एट है। क्लियर <clears throat> हमें how much area does it occupy ये कितना एरिया बनेगा? मीन्स इस पूरी क्वाड्रिलेटर का एरिया फाइंड आउट करना है आपको। तो उसके लिए क्या करना होगा? ये 90 डिग्री का हो गया, आपने डायगोनल्स इस बी डी को मिला दिया, ठीक है? अब इन ट्रायंगल बी सी डी ठीक है? बी सी डी के अंदर बी डी की वैल्यू क्या होगी आपके पास? बी सी की power two plus C D की पावर टू होगी। ये आपके पास ट्वेल्व की पावर टू हो गया और ये फाइव की पावर टू हो गया। One forty four plus twenty nine five it means one sixty nine हो गया, ठीक है? सो बी डी आपके पास क्या बन जाएगा? वन सिक्सटी नाइन का आप स्क्वायर रूट कर देंगे। सो आपके पास क्या बन जाएगा? थर्टीन मीटर बन जाएगा आपके पास, ठीक है? ये आपके पास, क्योंकि पार्क के एरिया दिए गए हैं आपको। अब इसके अंदर आपके पास ए ठीक है? कोई भी एक साइड मान लीजिए आपके पास ये थर्टीन आ गई, लेकिन इसके अंदर आपके पास 90 डिग्री का एंगल है, वही एग्जांपल की तरह। तो एरिया फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे हमारे पास? हाफ़ इंटू बेस वाला फार्मूला लगा लेंगे, half area of triangle B C D आपके पास। तो आपके पास क्या हो जाएगा? Half into base into perpendicular. Half into base क्या हो जाएगा? एक बेस हो गया, एक परपेंडिकुलर हो गया। ट्वेल्व इंटू फाइव, ठीक है, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई किया thirty metre square, square metre sorry, ठीक है, आपके पास ये आ जाएगा आंसर। क्लियर? अब इसी चीज को आगे सॉल्व करते हुए हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीडी निकालेंगे। इन ट्रायंगल एबीडी आपके पास ए कोई भी एक साइड मान लेते हैं जिसको नाइन मीटर ले लिया आपने, एंड बी आपकी सेकंड साइड मान लीजिए थर्टीन मीटर है, एंड सी आपकी third side means eight metre होगी। तो सबसे पहले आपको एस फाइंड आउट करना है, A plus B plus C by two means sum sum of sides means perimeter आपके पास nine plus thirteen plus eight by two, ठीक है, twenty two plus eight thirty by two, it means कितना हो गया आपके पास फिफ्टीन हो गया, ठीक है। ये आपके पास आपका एस आ गया फिफ्टीन मीटर। सो अब एरिया आपके पास देखेंगे, area of triangle ABD, ठीक है, फॉर्मूला हमारा S S minus A S minus B S minus C आपके पास। एस कितना है fifteen, fifteen minus nine, fifteen minus thirteen and fifteen minus eight आपके पास। इनकी कैलकुलेशन करते हैं तो fifteen six into two into seven, ठीक है, ये माइनस करके आपके पास आ गया। अब इनके हम फैक्टर्स बनाते हैं, fifteen three into five, six three into two and two into seven, ठीक है, आपके पास ये बन गया। अब इनकी मल्टीप्लाई करें, थ्री थ्री ज़ा नाइन, आपके पास थ्री का एक पेयर बन रहा है और एक टू का पेयर बन रहा है, फाइव और सेवन आपके पास पेयर में नहीं है, ठीक है, तो ये स्क्वायर रूट के अंदर रह जाएँगे आपके पास। तो इनकी वैल्यूज को अगर हम देखते हैं, थ्री और टू आपके पास बाहर आ गए, स्क्वायर रूट के अंदर फाइव और सेवन रह जाएगा, it means six root thirty स्क्वायर रूट के अंदर थर्टी फाइव स्क्वायर मीटर आपके पास आपका आंसर हो जाएगा। आप यहाँ से अगर इनको पॉइंट्स में निकालना चाहें, आप यही भी वैल्यू छोड़ सकते हैं और पॉइंटों में कैलकुलेट करना चाहें तो पॉइंटों में भी कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है? जैसे मैं पहले आपको बिना इसके छोड़ देता हूँ एरिया ऑफ़ क्वाड्रिलेटर आपके पास area of A B C D ठीक है? ये क्या हो जाएगा आपके पास thirty plus six root thirty five ठीक है? स्क्वायर मीटर ये आपके पास आपका आंसर बन जाएगा। और अगर आप इसकी पॉइंटों में वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है? सिक्स थर्टी फाइव आपके पास फाइव पॉइंट समथिंग कुछ बनेगा। इट मीन्स इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करके thirty five point approximate five के आसपास आपके पास बनेगा, ठीक है? स्क्वायर मीटर अप्रोक्सीमेट आपके पास, ठीक है? तो फिर आप किसमें क्या करेंगे, इस चीज को ना लिखकर, ठीक है, क्या हो जाएगा आपके पास thirty plus thirty five point five, it mean sixty five point five square metre approximate, ठीक है, आपका ये आंसर हो जाएगा। क्लियर? वो डिपेंड करता है कि आप पॉइंट्स में कैलकुलेशन करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, ठीक है ना। आप यहाँ तक भी छोड़ेंगे बिल्कुल गलत नहीं है आपके पास, वो टोटली ही पूरे फुल मार्क्स मिलेंगे आपको, ये आपकी एक्स्ट्रा कैलकुलेशंस के अंदर आ जाएगा। एंड नेक्स्ट देखते हैं इसके अंदर हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड, ठीक है, इसमें हमें क्या कह रहा है करने के लिए वो देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर आपके पास इसी प्रकार से क्वाड्रिलेटर दी गई है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू हमें कह रहा है find the area of a quadrilateral A B C D in which A B three आपको एक क्वाड्रिलेटर दे रहा है, A B three B C four, ठीक है, एंड सी डी फोर आपके पास की बात करें और डी ए फाइव आपके पास, क्लियर, एंड आपको ए सी दे रहा है, ए बी सी डी और ए सी दे रहा है आपको फाइव आपके पास, ठीक है। दोनों ही ट्रायंगल्स की आपको तीनों की तीनों साइड्स दे रही हैं। अब यहाँ से आपके पास थ्री फोर फाइव यहाँ से क्लियर है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल बनती होगी, पाइथागोरस ट्रिपलेट, ट्रिपलेट है ये आपके पास आपका एक, ठीक है ना। लेकिन हमें उस चीज के चक्कर में पड़ने की जरूरत ही नहीं है कि हम इसको 90 का प्रूफ करें फिर आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल के एरिया का फार्मूला फाइंड आउट करें। हमारे पास तीनों साइड्स है तो हम डायरेक्ट एरिया ही फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। अब इन ट्रायंगल ए बी सी आपके पास, ठीक है, ए कितना हो गया आपका थ्री मीटर, ठीक है, सॉरी सेंटीमीटर, एंड बी आपके पास क्या हो गया फोर सेंटीमीटर, एंड सी आपके पास क्या हो गया फाइव सेंटीमीटर। सो एस क्या हो जाएगा sum of the sides by two, ठीक है, it means three plus four plus five by two, it means twelve by two, it means six centimetre, ठीक है, ये आपके पास हो जाएगा, क्लियर। अब हमारे पास ऐसा हमारे पास आ गया हमारा, ठीक है। उसके बाद हम एरिया की बात करते हैं, इसके अंदर आपका area of triangle A B C, ठीक है, फॉर्मूला आपके पास S, S minus A, S minus B and S minus C आपके पास। अब यहां से हम देखेंगे हमें करना क्या होगा आपके इस एरिया को फाइंड आउट करने के लिए। <clears throat> एस की वैल्यू देखिए आपके पास कितनी आई है? सिक्स आई है तो six minus three six minus four and six minus five तो सिक्स आपके पास three into two into one ठीक है? इनकी वैल्यू कैलकुलेट करें थ्री टू जा सिक्स बनती है आपके पास थर्टी सिक्स ठीक है? सिंपल देखो। अभी तक हम फैक्टर बनाते थे, इसकी मल्टीप्लाई सिंपल करके हमारे पास बना रही है तो हमने ये कर लिया। Six square metre centimetre square क्योंकि पाइथागोरस के अकॉर्डिंग ट्रिपलेट के अकॉर्डिंग आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल थी तो half into base into height से भी आपके पास यही एरिया आना था। अब नाउ ट्रायंगल आपके पास ए सी डी के अंदर। इसमें ए देखिए आपके पास मान लीजिए फाइव सेंटीमीटर है बी आपके पास फोर सेंटीमीटर है एंड सी अगेन आपके पास फाइव सेंटीमीटर है। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ से आप देखते हैं area S semi perimeter firstly A plus B plus C by two five plus four plus five by two it means fourteen by two it means seven centimetre ठीक है, ये आपके पास आपका एस आ गया। अब एरिया देखेंगे इसके अंदर क्या बनेगा आपके पास? Area of triangle A C D ठीक है? S S minus A S minus B and S minus C आपके पास। एस कितने आपके पास? ठीक है? Seven so seven minus five seven minus four and seven minus five आपके पास। तो seven into two into three into two ठीक है? आपके पास ही आ गया। टू का एक पेयर बन रहा है तो टू आपके पास बाहर हो जाएगा और ट्वेंटी वन सेवन थ्री से ट्वेंटी वन स्क्वायर सेंटीमीटर ठीक है? ये आपके पास आपका आंसर हो गया। अब हमें टोटल एरिया निकालना है। वही चॉइस आपके पास पॉइंटों में कैलकुलेट करना चाहे तो पॉइंटों में कैलकुलेट कर सकते हैं आप। आप जनरल इसको ऐसे ही रखना चाहें तो वो आप ऐसे ही रख सकते हैं, वो आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है, ठीक है? Area of A B C D ठीक है? हम दोनों को ऐड कर देंगे। Six plus two root twenty one centimetre square और अगर आपने इसकी पॉइंटों में वैल्यू कैलकुलेट करेंगे ट्वेंटी वन आपके पास अप्रोक्सीमेट फोर पॉइंट कुछ बनेगा, टू से मल्टीप्लाई करके आपके पास नाइन पॉइंट टू बनेगा समथिंग, ठीक है? तो मल्टीप्लाई कर लेंगे आपके पास, और सॉरी एडिशन मल्टीप्लाई होगी, फिर एडिशन 15.2 ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर आपके पास अप्रोक्सीमेट, ये आपके पास आपके क्वेश्चंस का आंसर बन जाएगा। आप यहाँ तक भी रख देंगे तो वो भी आपके पास बिल्कुल सही है, ठीक है। मैं तो यहाँ कैलकुलेशन कर, मुझे आती है, वर्क स्क्वायर रूट कर लिया हमने, ठीक है। और आप एग्जाम में यहाँ तक भी छोड़ेंगे बिल्कुल सही है, उसमें कोई मिस्टेक नहीं है आपके पास। ये पॉइंट्स की कैलकुलेशन आपकी चॉइस आप एक्स्ट्रा करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, ठीक है। एंड नेक्स्ट देखते हैं आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसके अंदर हमें क्या क्या रहा है करने के लिए वो देखेंगे। <clears throat> क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर आपके पास देखें, हमें एक फिगर दे रहा है, कहना Radha made a picture of an aeroplane with colour papers as shown in the figure 12.15 जैसे आपको दिखा रहे हैं। Find the total area of the paper used ठीक है? टोटल पेपर कितना यूज़ हुआ उसके बारे में आपको एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है? इसमें हम क्या करते हैं, हमारे पास हम एक एक सिंगल सिंगल पार्ट के बारे में बात करेंगे, ठीक है? जैसे इसके अंदर देखिए आपके पास फिगर के अंदर आपको पाँच पार्ट दिखाई दे रहा है। फाइव फ़र्स्ट पार्ट आपके पास क्या चीज़ है? ट्रायंगल बन रही है आपके पास, ठीक है? और सेकंड पार्ट आपके पास नीचे एक स्क्वायर है, थर्ड पार्ट आपके पास एक ट्रेपिजियम बन रहा है, फोर्थ और फिफ्थ पार्ट आपके पास एक ट्रायंगल बन रही है, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है? तो आपके पास इसमें एरिया आपको जब से दिक्कत देगा, ठीक है, तो वो एरिया ऑफ़ ट्रेपिजियम के बारे में ही कैलकुलेशन रहेगी। तो इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले एरिया ऑफ़ फ़र्स्ट पार्ट के लिए बात करते हैं, ठीक है। इन आपके पास इन पार्ट वन, ठीक है, इन पार्ट वन के अंदर आपके पास देखिए ए आपके पास कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है, बी कितनी है आपके पास फाइव सेंटीमीटर है, एंड सी कितनी है वन सेंटीमीटर आपके पास। क्योंकि पार्ट वन के अंदर आपको इस प्रकार के एक ट्रायंगल दे रहा है, ये फाइव कह रहा है तो ये फाइव होगी और ये वन है आपके पास, ठीक है, वन सेंटीमीटर है। तो आपके पास एरिया क्या बन जाएगा यहाँ से, उससे पहले हमें एस चाहिए, ठीक है, five plus five plus one by two, it means eleven by two centimetre. आप पॉइंट्स में लिखना चाहें तो फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आपके पास बन जाता है। सो एरिया क्या बन जाएगा आपके पास यहाँ से, ठीक है, S, S minus A, S minus B, S minus C. S कितना आपके पास eleven by two, eleven by two minus five, eleven by two minus five, eleven by two minus one, ठीक है। तो आपके पास क्या होगा, eleven by two into one by two into one by two into nine by two आपके पास। अब इनके हम वैल्यू बाहर निकाल लेंगे, नाइन का तो आपके पास थ्री वाला बाहर आ जाएगी, नाइन का स्क्वायर रूट थ्री होता है और रूट इलेवन रह जाएगा, और टू आपके पास फोर है, मीन्स दो पेयर बनेंगे तो टू इंटू टू फोर आपके पास आ जाएगा, ठीक है। ये आपके पास एरिया आ गया पार्ट वन का, ठीक है। पार्ट सेकंड की बात करते हैं, इन पार्ट टू आपके पास देखेंगे, ठीक है, पार्ट टू के अंदर आपके पास क्या है, एक रेक्टेंगल बन रही है आपके पास, देखिए, ठीक है, इस टाइप के अंदर एक रेक्टेंगल बन रही है, ये आपको वन दी गई है, ठीक है, और ये जो टोटल है वो सिक्स पॉइंट फाइव दी गई है आपको, ठीक है, ये पार्ट टू है। तो एरिया आपके पास क्या बन जाएगा इसका, ठीक है, length into breadth, it means one into six point five, आपके पास क्या होगा सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर, आपके पास ये वैल्यूज आ गई, क्लियर। उसके बाद हम बात करते हैं पार्ट फोर्थ थर्ड्स की, हम बाद में बात करेंगे, फोर्थ और फिफ्थ की बात करते हैं, ठीक है। पार्ट फोर्थ, ठीक है, आपके पास and fifth, in part fourth and fifth आपके पास दोनों का एरिया इक्वल होगा आपके पास, ठीक है। Area of part four Equal to area of part five आपके पास, ठीक है, दोनों इक्वल्स होंगे। और एक राइट एंगल ट्रायंगल बना रहे हैं आपके पास, so half into base into height, perpendicular half. Base देखिए आपके पास क्या कर रहा है ये, ठीक है, इस टाइप के अंदर आपके पास ट्रायंगल्स बन रही हैं ये, ठीक है, ये आपको सिक्स सेंटीमीटर दे रहा है और ये वन पॉइंट फाइव दे रहा है। तो आप बेस इसको लें या परपेंडिकुलर जैसे मर्जी लें, six into one point five, two से कैंसिल हो गया थ्री मीन्स फोर पॉइंट फाइव, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर आपके पास। ये आपके पास फोर्थ का भी आ गया और फिफ्थ पार्ट का भी आ गया, ठीक है। अब अगर आप यहाँ से तक देखें तो 4.5 का डबल मीन्स 9, 6.5 मीन्स आपके पास 15.5 अप्रोक्सीमेट आपकी वैल्यू बन गई है, ठीक है। लेकिन हम इसमें लास्ट में टोटल बाद में देखेंगे। अभी हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास आगे हम बात करते हैं इन पार्ट, ठीक है, सेकंड के अंदर आपके पास, सॉरी थर्ड के अंदर, ठीक है। थर्ड पार्ट के अंदर आपके पास क्या है, एक ऐसी प्रकार की ट्रेपीजियम बन रही है आपके पास, ठीक है। ट्रेपीजियम में क्या है, ये साइड वन है, वन है, वन है, ये टू है आपके पास। अब एरिया ऑफ ट्रेपीजियम निकालने के लिए हमारे पास क्या होगा, हम इसके अंदर से आपके पास sum of the parallel side into height चाहिए हमें, लेकिन हाइट यहाँ पर हमारे पास नहीं है। तो हाइट पता करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक परपेंडिकुलर लाइंस ड्रॉ, एक पैरेलल लाइंस ड्रॉ कर देते हैं इसके। ये वन तो ये वन हो गया, ये वन तो ये वन हो गया, आपके पास ये टोटल टू थी तो ये क्या होगी, वन होगी आपके पास। मान लीजिए अगर हम इनको नाम दे देते हैं ए बी सी डी, ठीक है, आपके पास, क्योंकि फिगर को टोटल नाम नहीं दिए गए हैं, इसको मान लीजिए ई नाम दे दिया, ठीक है। हमने क्या कहा कि D E, we draw a line D E parallel to C B. So आपके पास क्या हो गया, B C equal to D E equal to one centimetre and आपके पास D C equal E B equal one centimetre, ठीक है। सो आपके पास ए ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, two minus one, it means one centimetre. So triangle A E D is an equilateral triangle, ठीक है, ये आपकी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल होगी। सो हाइट इसके अंदर आपके पास, ठीक है, हाइट एच बराबर में root three by two into side, side कितनी है आपके पास वन है, so root three by two means root three by two आपके पास सेंटीमीटर, ये आपके पास हाइट आ गई इसकी, ठीक है। अब हमें एरिया ऑफ ट्रेपिज्म निकालना है। एरिया ऑफ ट्रेपिज्म निकालने के लिए हम क्या करेंगे, आपके पास ये दो पार्ट्स के हम एरिया ऑलरेडी फाइंड आउट कर चुके हैं, इनको हम अलग से लिख लेते हैं हमारे पास, ठीक है। आपके पास जो पार्ट वन है, ठीक है, इसका एरिया कितना आया three square root eleven by four, और पार्ट टू का एरिया कितना आया सिक्स पॉइंट फाइव आपके पास, ठीक है। इस तरफ का अगर हम पोर्शन रफ कर दें, ठीक है, तो इसको देखते हैं आगे पास एरिया फाइंड आउट करने के लिए आपके पास क्या रहेगा।
एरिया ऑफ़ आपके पास पार्ट थर्ड, ठीक है? तो आपके पास ये क्या हो जाएगा पार्ट थर्ड के लिए, ठीक है? एरिया आपके पास half into height into sum of the parallel sides, ठीक है? हाफ़ इंटू आपके पास हाइट कितनी है? रूट थ्री बाई टू, ठीक है? और sum of the parallel sides ये टू है, ये वन है। Two plus one means three by four होगी, so three by four root three centimetre square, ठीक है? ये आपके पास फाइव का आ गया, ठीक है? So total area of total area of aeroplane, ठीक है, जो बनाया गया है, पार्ट वन का कितना है? Three root eleven by four, part two का सिक्स पॉइंट फाइव, पार्ट थर्ड का आपके पास three root three by four, part four का four point five and part five का फोर पॉइंट फाइव। इनको आप ऐड करते हैं nineteen, fifteen point five plus three root eleven by four plus three root three by four आपके पास, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका आंसर बन जाएगा। आप चाहें तो इनकी पॉइंटों में कैलकुलेशन करके इनको कैलकुलेट कर सकते हैं और यहीं तक आप चाहें छोड़ना तो यहीं तक भी इसको रख सकते हैं, ठीक है, ओके। इस प्रकार से आपने इन सारी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेने हैं। आगे आप एक्सरसाइज 12.2 के ही क्वेश्चन नंबर फोर से लेकर क्वेश्चन नंबर नाइन तक खुद करके देखेंगे। उनमें किसी प्रकार की अगर आपकी प्रॉब्लम हुई तो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर उनको देखेंगे, ठीक है, okay. Thank you friends, thank you students.